अब लगाएं गरफ पानी के बॉयल में डालें उसके उपर इसको रखे दो मिद्ट पर जूम करके भोटो बनाएं आपको इसमें काले काले बरी गुरी तार सी पतले पतले काले काले कीरे चलते दाएंगे वही हम गरम साथ लेके अंदर खीचते हैं और उसे से हमारे दो सबको इसके इसके इंदर बहुत ही बारिक बारिक गड़े होते हैं जम्स होते हैं जो के गरम से गरमी मिलने से उलग भार आते हैं तो जैसे आप यह मास लगाते हैं अपने मुह पर और आपके मुह से जो गरम भाप निकलती गरम सांस निकलती हैं वह गरम सांसों से क्यड़े जो इस माक्स के जो बारिक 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 छेद है उससे भार आते हैं और फिर जब आप सांस अंदर लेते हो तो यह बारिक बाई जो छेज से जो बारिक बाई कीड़े हैं जो आपको आम आख से दिखाई नहीं देता वह आपके सांसों के जरी आपके फेपड़े में आप अंदर जाते हैं और इसी से बीमारी ज्यादा फैलती है और इसी से लोग बीमार होते हैं और इस क्योंकि इतने बारी होते कि आपको आँख से दिखाएं देगा आपको जूम करके आप देख सकते हैं कि एक बारी बारी जो जम से वह गरम भाप से भार आते हैं तो भाई यह बहुत डिंजर है इसको आप ध्यान रखिए बीमार जादा लोग इसी तरीके से हुए हैं मास लग और होश्यार है कि ऐसे मास ना पेना करें घर में बनाएवाँ मास कपड़े का बनाएवाँ मास बनाकर अपने हाथों से बनाकर पहने और उसी को यूज करें ताकि आपसको दो भी सकते हैं ऐसे विकी जो मार्कर में मिलते हैं उसको मास को ना खरीदे आप चाहें तो इसको करके देख सकते हैं हर मास्क में आपको दिखाया देगा यहां पर दस बारा मास्क किया गया और हर मास्क के अंदर यह बारिक बारिक जर्म्स केड़े दिखाया दिया गए